स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल Transport Guruji में। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारा चैनल Transport Guruji यूट्यूब पे लॉजिस्टिक और Transportation का बिजनेस चैनल है, जहां पे कि मैं आपको हमेशा कुछ नई जानकारी देता हूं। दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं Business goal के बारे में कि अगर आप बिजनेस करते हो तो आपको गोल किस तरह से सेट करना है और उसको अचीव करने के लिए क्या करना है। एक्चुअल में हम बात करें बिजनेस के बारे में तो बिजनेस आप तभी कर सकते हो जब आपके पास गोल हो। जब तक आप अपने बिजनेस में गोल सेट नहीं करते हो तब तक बिजनेस करना इम्पॉसिबल है, बिजनेस में सक्सेस पाना इम्पॉसिबल है। तो दोस्तों जब भी आप बिजनेस करते हो तो गोल पक्का सेट कीजिए। जैसे कि मैं आजकल आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं बिजनेस प्रायोरिटीज के बारे में, वर्क के प्रायोरिटीज के बारे में, Business Planning के बारे में, और ये सब कुछ डिपेंड होता है गोल के ऊपर। जब तक आपके पास बिजनेस के लिए गोल नहीं है तब तक आप आगे नहीं बढ़ पाते हो। जितनी भी कंपनी है आज की डेट में जो सक्सेस हुई है उनका कोई ना कोई एक लक्ष्य रहा है, कोई ना कोई एक गोल रहा है कि मुझे किस टाइम पे जा करके अपने कंपनी में क्या लाना है, क्या चेंज करना है, बिजनेस को कहां तक पहुंचाना है। हर तरह की जो कंपनी है, चाहे वो लॉजिस्टिक इंडस्ट्री की कंपनी हो, Transportation इंडस्ट्री की कंपनी हो या फिर किसी और तरह की कंपनी हो, जब तक आप गोल सेट नहीं करते हो तब तक आप वहां तक पहुंच नहीं पाते हो। और ये गोल सेट करने के बाद आता है पूरी की पूरी प्लानिंग, चाहे वो बिजनेस की प्रायोरिटीज हो, वर्क की प्रायोरिटीज हो, या फिर उसके जितने 5 कॉन्सेप्ट जो मैंने बताए थे वो सब उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो आज हम बात करते हैं गोल के बारे में दोस्तों कि गोल होता क्या है और इसको करने के लिए आपके पास क्या क्या तरीके हैं। तो सबसे पहले अगर आप इसी इंडस्ट्री को लेकर के मैं चलता हूं, Transportation और लॉजिस्टिक को लेकर के, तो आपको हमेशा जब भी आप ये बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो, जब भी आप करते हो, या फिर अगर आप अभी के टाइम पे बिजनेस चला रहे हो, तो आप हमेशा एक गोल बना के रखिए कि आपको आने वाले 4 महीने में, 5 महीने में, 6 महीने में, 1 साल में आपके कंपनी का बिजनेस का टर्नओवर क्या होना चाहिए। आने वाले 6 महीने में अगर इस महीने आपका हर महीने का सेल 4 लाख रुपया ये मान लेते हैं पूरे महीने का, तो आने वाले 6 महीने में आप इसको कहां तक लेकर के जाना चाहते हैं। यहां से वहां तक जाने का जो तरीका है दोस्तों वो प्लानिंग होता है। बट वो जो 6 महीने के बाद जब एक गोल सेट कर रहे हो बिजनेस के बारे में कि मुझे आज अगर मैं 4 लाख का बिजनेस कर रहा हूं तो आने वाले 6 महीने में मुझे 40 लाख का बिजनेस करना है, वो एक आपका गोल हुआ कि जो 6 महीने में है मुझे 40 लाख करना है बिजनेस। अब ये तो बिजनेस के बारे में हो गया, इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें होती है कि वो जो गोल है 40 लाख अचीव करने का, और यहाँ पे क्या और मुझे ब्रांचेज ओपन करने की जरूरत है, क्या मुझे बिजनेस को कहीं और आउटसोर्स करने की जरूरत है, तो ये सब कुछ आपको सेट करना पड़ता है, हर तरह का गोल बनाना पड़ता है। हर एक पॉइंट जो होता है बिजनेस चलाने के लिए, वहां पे आपको एक एक करके हर चीज का गोल बनाना पड़ता है कि आपको 6 महीने में 40 लाख का बिजनेस करना है। आपको पता है कि जहां से मैं बिजनेस कर रहा हूं यहां से 40 लाख का बिजनेस करना थोड़ा इम्पॉसिबल है। तो आप सोचते हो कि चलो मैं 2 ब्रांचेज और मैं ओपन करता हूं, यहां से मैं अलग अलग तरह से बिजनेस करके सब मिला करके मैं 40 लाख का बिजनेस कर लूंगा। तो ये जो 2 आपका ब्रांचेज है ये भी आपके लिए गोल है कि मुझे 2 ब्रांचेज ओपन करना है और वो 2 ब्रांचेज को ओपन करके ये 40 लाख का जो सेल है पर महीने का उसको अचीव करना है। तो क्या हुआ कि पहला तो गोल आपका सेट हो गया 40 लाख का बिजनेस करना है। दूसरा गोल सेट हो गया आपका कि आपको 2 ब्रांचेज ओपन करने हैं जहां से कि मुझे सब मिला करके 40 लाख का बिजनेस आएगा। अधिकतर टाइम में देखा जाता है कि अगर किसी भी तरह का कोई परेशानी आता है बिजनेस वगैरह में तो लोग क्या करते हैं, अपने गोल से भटक जाते हैं और कुछ और सोचने लगते हैं। हो सकता है उसी बिजनेस के बारे में कुछ और सोचने लगते हैं या फिर किसी और तरह के बिजनेस के बारे में सोचने लगते हैं और यहीं पे वो सबसे बड़ी गलती कर देते हैं। अगर आपका जिस इंडस्ट्री में आप बिजनेस करते हो अगर उस इंडस्ट्री में आपका पकड़ अच्छा है, उसके बारे में आप ज्यादा इंटरेस्ट रखते हो तो अपने गोल से कभी मत भटकिए। वहां तक पहुंचने के लिए कुछ ना कुछ तरीके जरूर होते हैं, डिपेंड करता है कि आप तरीका किस तरह से निकाल के लेकर के आते हो। बहुत सारे तरीके हैं जो कि मैं अपने चैनल्स पे बताया हूं, जो बिजनेस को प्लान, जो बिजनेस को मतलब बनाने के लिए करना पड़ता है। जैसे कि मैं आपको बताया था अभी लास्ट के कुछ वीडियोज में प्रायोरिटीज के बारे में कि बिजनेस की प्रायोरिटीज किस तरह से सेट करते हैं, आपके वर्क की प्रायोरिटी किस तरह से सेट करते हैं। 5 कॉन्सेप्ट में बताया था इस इंडस्ट्री का कि अगर आप ये इंडस्ट्री में एंटर करते हैं तो आपके पास 5 कौन से ऐसे कॉन्सेप्ट होने चाहिए जिसके तहत आप पूरा का पूरा Business Planning कर सकते हो। जब भी दोस्तों आप बिजनेस का प्लान करते हो या फिर गोल बनाते हो तो हमेशा याद रखिए कम से कम जो गोल होता है शॉर्ट टर्म का रखिए और कम से कम 2 से 3 साल तक के लिए रखिए। शॉर्ट टर्म मतलब कि 2-2 3-3 4-4 5-5 महीने का एक एक गोल रखिए और इस गोल को जो है प्लानिंग के तहत कम से कम 2 से 3 साल के लिए रखिए ताकि आप धीरे धीरे करके एक एक गोल को अचीव करके आप आगे बढ़ते जाओ। होता क्या है कि अगर आप लंबे टाइम के लिए कोई गोल बनाते हो, किसी तरह का कोई लक्ष्य रखते हो और वो अगर पूरा नहीं होता उस लंबे टाइम में, तो वहां पे जाकर के आपका जो माइंड है एक्चुअल में आपका क्या मतलब सारे लोगों का ऐसा होता है, हम भी उसमें से एक है, और वो जो डाइवर्ट हो जाता है, उस बिजनेस के लिए दिमाग नहीं लग पाता है कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, मैंने इतना टाइम इसमें वेस्ट कर दिया, मेरा इतना पैसा वेस्ट हो गया, इतने सारे लोगों का पैसा इसमें डूब गया, ऐसे सारी बहुत सारी चीजें होती है। अगर आपका लक्ष्य आपके साथ वहां तक नहीं पहुंच पाता जहां तक आप सोचते हो कि मुझे अपने बिजनेस को लेकर के जाना है, तो हमेशा ध्यान रखिए कि शॉर्ट टर्म गोल रखिए Short term goal को उसको अचीव कीजिए। इससे क्या होता है कि आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो आपका बढ़ेगा। मानिए कि आज मैं 4 लाख का बिजनेस कर रहा हूं, मैं सोचा हूं कि आने वाले 3 महीने में 4 लाख को 7 लाख में बदलना है, तो पॉसिबिलिटीज है कि मैं वो 4 को 7 में बदल सकता हूं 3 महीने में। अगर मैं वही गोल को, अगर मैं अभी के टाइम पे 4 लाख कर रहा हूं और मेरा कोई ज्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं है और मैं सोचूं कि 4 लाख को मुझे 3 महीने में ले जाकर 15 लाख करना है, थोड़ा सा ये मुश्किल लगता है, क्योंकि पहला नंबर तो मेरे पास उतना इन्वेस्टमेंट नहीं है, दूसरा नंबर 3 महीने में मैं किस तरह की प्लानिंग कर सकता हूं कि मैं उसको 15 लाख में कन्वर्ट कर सकूं। तो यहाँ पे दो चीजों को सोचने की जरूरत होती है कि एक आपका कैपिटल कितना आपके पास पैसा है, आपके पास टाइम कितना है, आपकी जो टीम है, जो आप गोल बना रहे हो, आपका जो टीम है उस गोल को अचीव कर सकता है कि नहीं। ये सारी चीजें थोड़ा सा कैपिटल मतलब पैसे के ऊपर और साथ साथ में आपके टीम के ऊपर भी ज्यादा करके डिपेंड करता है। अगर आप एक लॉजिस्टिक इंडस्ट्री में अच्छा खासा एक लॉजिस्टिक बिजनेस आप चलाते हो तो, या फिर बड़े बड़े मतलब बड़े पैमाने पे अगर आप Transportation बिजनेस चलाते हो, या फिर वेयर हाउसिंग का बिजनेस चलाते हो, या फिर किसी और भी तरह का बिजनेस चलाते हो, ये उस पर भी डिपेंड करता है कि आपका जो किस तरह का बिजनेस है, उस बिजनेस में जो आप गोल सेट करते हो वो कहाँ तक पूरा हो सकता है। क्योंकि मैं इस इंडस्ट्री से, लॉजिस्टिक Transportation से हूँ, तो मुझे इसके बारे में अच्छा खासा नॉलेज है। बहुत सारे कंपनियों के साथ मैंने काम किया है, बहुत सारे लोगों के साथ मैं बैठता उठता हूँ और वहां से बहुत सारी चीजें जो है जानने के लिए मिलती है, पहचानने के लिए मिलती है, ताकि पता चल सके कि ये इंडस्ट्री एक्चुअल में रन कैसे होता है, इसको बढ़ाने के लिए क्या क्या लोग करते हैं, लोग अपने बिजनेस को कस्टमाइज करने के लिए क्या क्या करते हैं। और जब आप किसी तरह का गोल बनाते हो तो वहां पे हमेशा जो है कस्टमाइजेशन को कभी हाथ से मत जाने दीजिए। कस्टमाइजेशन जो है आज के डेट में किसी भी गोल को अचीव करने का सबसे आसान तरीका है। अगर आप बिजनेस को कस्टमाइज करते हो तो जो आपका गोल है वो थोड़ा ज्यादा आसान हो जाता है, वहां तक पहुंचना ज्यादा आसान हो जाता है। बट अगर आपके पास कोई ऐसा कस्टमाइज बिजनेस नहीं है, आप ट्रेडिशनल एक बिजनेस के तहत आगे बढ़ रहे हो, तो यहाँ पे सबसे पहला तो होता है कि आपके साथ कंपटीशन बहुत ज्यादा बढ़ जाता है लोगों के साथ, क्योंकि बहुत सारे लोग ऑलरेडी इस इंडस्ट्री में हैं, वो भी ट्रेडिशनल बिजनेस कर रहे हैं, आप भी ट्रेडिशनल बिजनेस कर रहे हो, तो कुछ अलग नहीं है। और यहाँ पे जो है सबसे ज्यादा जो होता है कंपटीशन का बात आ जाता है। तो कंपटीशन को कम करने के लिए अपने बिजनेस को कस्टमाइज कीजिए, कुछ नए चीजों को उसके अंदर एड ऑन कीजिए, कुछ नए चीजों को इंट्रोड्यूस कीजिए, ताकि आपको बिजनेस करने में और वहां तक जहां तक आप पहुंचना चाहते हो, जो गोल आपने सेट किया है वहां तक पहुंचने के लिए आपको ज्यादा मेहनत भी नहीं करना पड़े, आपका ज्यादा टाइम भी वेस्ट ना हो। और सबसे बड़ी बात कि आज की डेट में पैसा सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है, तो आपका पैसा बर्बाद ना हो। तो ये सारे चीजों को दोस्तों आपको सोचना पड़ेगा अगर आप एक अच्छा खासा कंपनी स्टार्ट करना चाहते हो लॉजिस्टिक इंडस्ट्री में। और जब आप एक एक गोल अगर आप जिस दिन अचीव करना सीख गए, वहां तक पहुंचना सीख गए, तो विश्वास कीजिए आज की डेट में जितनी कंपनी का नाम आप सुनते हो, एक दिन आपकी कंपनी खुद वहां तक पहुंच जाएगी। तो दोस्तों ये थी छोटी सी जानकारी जहां पे कि आप मैं बता रहा था आपको Business goal के बारे में कि आप किस तरह से कर सकते हो, क्या सेट कर सकते हो, किस तरह से क्या क्या चीजें आप इसके अंदर कर सकते हो। तो दोस्तों ध्यान रखिए कि अगर आप बिजनेस चलाना चाहते हो तो आपको ये सारी चीजों को लेकर के आगे बढ़ना होगा। सिंपली बिजनेस करना थोड़ा सा डिफिकल्ट है आज के डेट में, क्योंकि आपके साथ साथ लाखों ऐसे कंपटीटर है आपके साथ जो कि सेम चीज कर रहे हैं। तो ध्यान रखिए कि कुछ अलग कीजिए, गोल सेट कीजिए, प्रायोरिटीज बनाइए बिजनेस का, प्लानिंग कीजिए और सफल होइए। तो दोस्तों आज के लिए था इतना ही, मिलते हैं अपने नए वीडियो में फिर से कुछ नए के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।